Less than a month from now आप लोगों के सामने एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है UPSC EPFO, जो कि सेकेंड ऑफ जुलाई को कंडक्ट होने वाला है। एंड स्पेशली मैं कहूँगा जो भी लोग UPSC सिविल सर्विस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, और मैं कहूँगा कि 2023 के लिए जिनने डेडिकेटेडली तैयारी करी होगी उन लोगों के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है इस एग्ज़ाम को बहुत अच्छे मार्क्स से क्लियर करने की। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ ये मैं अभी आपको बताऊँगा। और इवन जो 2024 के लिए भी तैयारी कर रहे होंगे, मतलब जिनको एक आइडिया होगा UPSC के सिलेबस का, खासकर सिविल सर्विस एग्ज़ाम के सिलेबस का, उनके लिए एक बहुत ही ज़्यादा गोल्डन अपॉर्चुनिटी ये रहने वाली है। तो एक बार इस चीज़ को देखेंगे और देखेंगे कि कैसे आने वाले एक मंथ में हमें इस एग्ज़ाम को अप्रोच करना है। सो हेलो एवरीवन, नमस्ते and welcome you all to Honest Talks UPSC। और आज की इस वीडियो में हम UPSC EPFO plus मैं कहूँगा apfc के बारे में कैसे हमें इन एग्ज़ाम को टैकल करना है इसके बारे में देखेंगे, राइट। तो चलिए, मैं क्यों बोल रहा हूँ कि हमारे लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है अगर हमने सिविल सर्विस एग्ज़ाम के लिए पढ़ाई करी थी तो। देखिए, इस, अ, पूरे एग्ज़ाम का अगर मैं आपको स्ट्रक्चर बताऊं तो कुछ ऐसा रहता है कि 120 क्वेश्चंस रहते हैं पहली बात तो, एंड 120 क्वेश्चंस में से, अ, मतलब 2.5 मार्क्स का एक क्वेश्चन रहता है, तो this is, uh, 300 marks, right. उसके बाद 100 मार्क्स का आपका इंटरव्यू रहता है, इसमें कोई मेंस नहीं होता है, सीधा आपका इंटरव्यू होता है। एंड ये दोनों मिला के आपका फाइनल रिजल्ट बनाएगी, कंसिडरिंग कि इंटरव्यू में आपको एटलीस्ट 50% स्कोर करना है, राइट। ऐसा कुछ इसका स्ट्रक्चर रहता है। अब देखो, सिलेबस में क्यों बोल रहा हूँ कि UPSC जिनने सिविल सर्विस के लिए तैयारी करी है उनके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि सिलेबस में ना हमें बहुत ज़्यादा कॉमन चीज़ें मिलेंगी। जैसे मैं आपको बताऊं कि जनरल इंग्लिश, पहले यहाँ पे जनरल इंग्लिश के क्वेश्चंस हैं। अब देखो, जो मैंने एनालाइज करा अभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से, ये देख के पता चला कि जनरल इंग्लिश के जो क्वेश्चंस थे ना, दे वर ईजी। मतलब अगर आपकी बेसिक इंग्लिश अच्छी है ना, देखो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जो मैंने अंडरलाइन करी है यहाँ चीज़ें ना, ये मतलब हमारे सिविल सर्विस एग्जाम में भी होती है, राइट। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन तो आपको पता ही होगा, सी साइट अगर आप पास कर रहे हैं इस बार का तो उसका मतलब ये होगा कहीं ना कहीं कि आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन अच्छा था, राइट। और ये जो बाकी चीज़ें हैं ना, देखिए ये सब ना ईजी हैं। जैसे मैं आपको दिखाऊं, जस्ट ए मोमेंट, ये देखो यहाँ पे, अ, जिसे सिनोनिम्स पूछे गए थे, I guess, नहीं सॉरी ये एंटोनिम्स हैं, तो यहाँ पे एंटोनिम्स पूछे गए थे, तो यहाँ पे इजी थे ये चीज़ें, राइट। ऐसी कोई डिफिकल्ट नहीं थी अगर आपकी बेसिक इंग्लिश है। देखो यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि ये जो टिक लगा है ये सही है, ये किसी एस्पिरेंट का पेपर था। तो यहाँ पे मुझे ये समझ आया इसका पेपर देख के कि इंग्लिश अगर आपकी बेसिक अच्छी है, जैसे यहाँ पे फिलिंग the blanks था, तो अगर आपकी बेसिक इंग्लिश अच्छी है तो आप इसको टैकल कर सकते हैं। और देखो इस एग्जाम में क्या है कि इंग्लिश, इंग्लिश प्लस मैं बोलूँगा जो आपका क्वांट है, ये मिला के around and around 30 to 35 question आते हैं। अब आप बोलेंगे बाप रे यहाँ पे वापस से क्वांट आ गया, अभी इसी ने हमारी सी साइट में हमारी नैया डुबाई है, पर ऐसा नहीं है, क्योंकि देखो यहाँ पे यहाँ पे अगर मैं बोलूँगा, अगर आप क्वांट का सिलेबस देखोगे ना, जैसे मैं एक मिनट थोड़ा नीचे ले जाता हूँ, तो यहाँ पे अगर आप क्वांट का सिलेबस देखोगे ना तो इतना ही है। जैसे देखिए नंबर सिस्टम बोला गया है, percentage, profit and loss, average ratio. तो मुझे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करके ये समझ आया कि देखो इन्हीं से क्वेश्चन पूछे गए थे। जैसे देखो अगर मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे नीचे ले जाऊँ और अगर मैं क्वांट के क्वेश्चन आपको दिखाऊँ तो देखो वहाँ पे एवरेज रेशियो मेंशन था, यहाँ पे देखो एवरेज रेशियो से ही क्वेश्चन है और दीस आर स्टिल मैनेजेबल। देखो सी सैट में ना बहुत ज़्यादा टफनेस लेवल थी, आई, मैं मानता हूँ उस चीज़ को, पर इसमें जो है, इसमें जो है अगर आप बेसिक इन मतलब यहाँ पे जो टॉपिक लिखे हैं इनको आप अगर अच्छे से पढ़ लेंगे तो दिस इज स्टिल मैनेजेबल। तो देखो मैंने क्या बताया कि इंग्लिश प्लस क्वांट से अराउंड एंड अराउंड कुछ थर्टी टू थर्टी फाइव क्वेश्चन मुझे देखने को मिल रहे हैं अगर मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करा है तो, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं कि कैसे हमें एक एज मिल सकती है इस चीज़ में, खासकर अगर हम सीएससी की प्रिपरेशन कर रहे थे तो। अब देखो बाकी के सिलेबस में क्या है। देखो अभी तक मैंने जो देखा, एक तो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, ठीक है, प्लस जो हमने पॉलिटी पढ़ा था वो पॉलिटी, और प्लस जो हमने इकोनॉमी पढ़ा था, इनसे अराउंड एंड अराउंड कुछ 25 टू 30 क्वेश्चंस मुझे देखने को मिले। और सबसे ज़्यादा वेटेज इसमें मॉडर्न हिस्ट्री का था एंड फिर पॉलिटी एंड इकोनॉमिक्स का था, राइट। अब देखो जैसे मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में मैं आऊँ ना तो सिलेबस में ये सब चीज़ें दी, दी गई है। मतलब देखो हिस्ट्री में हमें epfo, UPSC जो epfo है, देखो apfc में थोड़ा सा कल्चर वाला पार्ट है, पर जो epfo का पेपर है ना इसमें हिस्ट्री में सिर्फ मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री है। और खासकर ये जो पहला वाला पार्ट है ना इससे इतने क्वेश्चंस मुझे नहीं देखने को मिले प्रीवियस ईयर में, जैसे Carnatic wars, Anglo Maratha wars, इससे मुझे क्वेश्चन देखने को नहीं मिले प्रीवियस ईयर में, पर ये जो बाकी चीज़ें इनसे क्वेश्चन थे। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ फ्रीडम स्ट्रगल की, देखो हिस्ट्री के क्वेश्चंस की तरफ मैं आपको लेके चलता हूँ। तो देखो सीधे सीधे क्वेश्चन थे कि मिलिटेंट नेशनल स्कूल के यहाँ पे लीडर्स के नाम दिए गए, राइट। सीधे सीधे पूछा गया कि रोतवारी एरियाज के बारे में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, राइट। यहाँ पे देखो एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन का पूछा है सोशल सर्विस लीग, यहाँ पे उनके चार नाम दिए। मतलब देखो आपको फोकस किस चीज़ पे करना है, ऑर्गेनाइजेशंस पे, उनके जो लीडर्स थे उन सब चीज़ों पे। तो आप अगर इन सब चीज़ों में फोकस करेंगे तो आपका history you will be sorted out. और देखो ये सारी चीज़ें मैंने जितनी भी चीज़ें यहाँ पे अंडरलाइन करी हुई है ना, मतलब आपने सारी चीज़ें ये पढ़ी हुई हैं, राइट। तो उसके बाद पॉलिटी और इकोनॉमी का मैं भी आपको दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे मुझे एक ऐसी चीज़ बता दो जो आपने अभी सिविल सर्विस के एग्जाम में नहीं पढ़ी, सारी चीज़ें आपने पढ़ी हुई हैं। आपने बजट पढ़ा हुआ है, आपने इकोनॉमिक सर्वे पढ़ा हुआ है, आपने ये सारी चीज़ें जो मैंने अंडरलाइन करी सब पढ़ी हुई हैं। तो आपको करना क्या है, रिविजन। ये एक महीने सिर्फ आपको रिवीजन करना है। पर हाँ इसमें कुछ चीज़ें और हैं जो कि अब हम बात करते हैं कि एक्स्ट्रा चीज़ें क्या हैं। यहाँ तक तो हमें एक एज मिल गया। अब देखो पहली बात मैं करंट अफेयर्स पे के बता दूं, फिर मैं बताऊं कि क्या एक्स्ट्रा चीज़ें।
देखो करंट अफेयर्स मुझे जो समझ में आया ना, इसमें ज़्यादातर जो करंट अफेयर्स थे that was focus to towards government schemes. अब देखो गवर्नमेंट स्कीम्स हम UPSC सिविल सर्विस एग्जाम के लिए इतना डिटेल में पढ़ के नहीं जाते, राइट, पर हमें इसमें थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा। इसके लिए आप वेबसाइट भी फॉलो कर सकते हैं जो मिनिस्ट्रीज़ की है उनकी, पर हाँ अगर आप कंपाइलेशन देख लोगे कोई गवर्नमेंट स्कीम का एक बार ऊपर ऊपर से, तो आपको बहुत ज़्यादा इसमें हेल्प मिलेगी। और बाकी जो भी करंट अफेयर्स हमने पढ़ा था हमारे लिए काम आएगा। प्लस मैं बोलूँगा जो अवार्ड्स होते हैं और थोड़ा बहुत जो स्पोर्ट्स के थे, ये इसमें क्वेश्चन देखने को मिले थे, राइट। तो ये सब चीज़ों के बारे में तो हम सॉर्टेड हो गए। अब हमें देखना है जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं उनको कैसे टैकल करा जाए। देखो एक्स्ट्रा चीज़ों में सबसे पहले हमें पढ़ना है अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स। अब देखो अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स जो मैंने इस पेपर में एनालाइज करा, देखो ये वाला जैसे पिछले साल का पेपर था, अब यहाँ पे जो अकाउंटिंग के क्वेश्चंस थे ना, मुझे ये समझ में आया कि बहुत ही ज़्यादा बेसिक लेवल के थे। जैसे मैंने ऑब्वियसली मैं, अ, मैं एक कॉमर्स स्ट्रीम का था और ट्वेल्थ क्लास में मेरे अच्छे मार्क्स आए थे अकाउंट्स में, अकाउंट्स इकोनॉमिक्स इन सब में। तो मुझे ये देख के समझ आया कि ये बेसिक इलेवन ट्वेल्थ का ही था। जैसे मैं आपको बताऊं, यहाँ पे ये जो सब जो चीज़ें हैं, यहाँ पे करंट लाइबिलिटीज़ के बारे में पूछा है, यहाँ पे डेबिट एंड क्रेडिट के बारे में पूछा है, ये सब बेसिक क्लास इलेवेंथ के जो स्टार्टिंग के चैप्टर्स थे ना क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के, उनसे थी। अब देखो मैं आपको बोलूँगा अगर आप अभी तक इस चीज़ के बारे में पढ़ते आ रहे हैं अकाउंटिंग के बारे में, तो आप उसको फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको कोई कोचिंग मटेरियल मिला है आप उसको, मतलब अभी का मुझे क्या लग रहा है कि आप सिर्फ जो पढ़ रहे हो ना उसी को फॉलो करो। कोई एक चीज़ देख लो, या तो आप पीडीएफ डाउनलोड कर लो इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास की, एनसीईआरटी का ट्वेल्थ की, और स्टार्टिंग के चैप्टर्स में से बेसिक पढ़ लो, या तो अगर आपके पास कोई कोचिंग कंपाइलेशन का पढ़ा है तो आप वो भी पढ़ लो, उससे कोई दिक्कत नहीं है। पर हाँ बेसिक लेवल देखना, ज़्यादा मत घुसना। जैसे देखो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है कि फर्स्ट बुक कौन सी होती है, तो मतलब आपको बिल्कुल बेसिक लेवल से पढ़ना है। और यहाँ पे आंसर ज़रूरी नहीं है सही हो, मैं अगेन बोल रहा हूँ क्योंकि ये किसी एस्पिरेंट की यहाँ पे डली हुई है, ठीक है। तो अकाउंटिंग प्रिंसिपल का मैंने आपको बता दिया, राइट। उसके बाद इंडस्ट्रियल लॉ, और इसके लिए मैं एक चीज़ कहूँगा, जैसे अब हमारा क्या बच रहा है, इंडस्ट्रियल लॉ बच रहा है हमारा। साइंस, देखो साइंस भी हमने पढ़ा हुआ है, यहाँ पे मैंने अंडरलाइन भी करा हुआ है, ये सब चीज़ें हमें हमने कहीं ना कहीं पढ़ी है। कंप्यूटर हमारे लिए एक्स्ट्रा है। अब देखो कंप्यूटर से भी ना बहुत बेसिक क्वेश्चन आए थे, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ। अगर हमें बहुत बेसिक भी नॉलेज है ना कंप्यूटर की तो हम वो चीज़ कर लेते। देखो यहाँ पे जैसे यहाँ पे पूछा गया है कि which of the following is not a web. अब देखो इंटरनेट एक्सप्लोरर हमें पता है, फायरफॉक्स हमें पता है, गूगल क्रोम हम चला ही रहे हैं, ये हमने कभी सुना नहीं है। अब देखो one G B equals to क्या होगा, ऑब्वियसली थाउजेंड के आसपास हमें पता है ये सब चीज़ें। मतलब कंप्यूटर का भी मुझे ये समझ आया कि हमें बिल्कुल बेसिक लेवल की कंप्यूटर नॉलेज होनी चाहिए, तो हम इसमें आराम से एक टाइप से स्टैंड ले सकते हैं। अब दो चीज़ें बच रही हैं, एक तो industrial relation and labour law, और एक यहाँ पे बचा है सोशल सिक्योरिटी।
देखो, इसके लिए मैं कहूँगा कि अगर कोई कोचिंग की कंपाइलेशन आपको मिल जाए तो बहुत अच्छा है, क्योंकि देखो इसके लिए हमें कम से कम एक सोर्स तो फॉलो करना पड़ेगा। तो कोई कोचिंग की कंपाइलेशन अगर आपको मिलती है तो वो बहुत अच्छी बात है, वरना वरना आप क्या कर सकते हो कि बहुत से यूट्यूब चैनल्स में ना इसने इनने प्लेलिस्ट डाल के रखी है, तो कोई एक चीज़ को फॉलो करो। क्योंकि देखो मैं कहूँगा हमारे पास एक मंथ है, ठीक है। अब हम मॉडर्न हिस्ट्री के लिए तो सॉर्टेड है, हम इकोनॉमिक्स को लेके सॉर्टेड है, हम पॉलिटी को लेके सॉर्टेड है, हमने सी साइड के लिए ऑब्वियसली बेसिक मैथ्स पढ़ी थी, हमें उसको रिविजन करना है, राइट। हमें मतलब बाकी चीज़ें हमें स्टिल पता है और ये कहीं ना कहीं 70 टू 75 क्वेश्चंस हमारे निकाल देंगे। अब बाकी जो बच रहे हैं 40 टू 45 क्वेश्चंस, ये आपको बेसिक चीज़ों में करना है। अकाउंटेंसी आप बेसिक पढ़ लोगे, आपके कम से कम चार पांच क्वेश्चन तो ईजिली निकल जाएंगे। तो इन सब चीज़ों को प्रायोरिटी वाइज दो कि कितने क्वेश्चंस आए हैं और इन सब चीज़ों को कोई एक सोर्स पकड़ो और उसको अच्छे से रिवाइज करो। तो देखो मेरे ख्याल से आपको यही करना चाहिए। तो मुझे जो लगा मैंने आपको epfo के बारे में शेयर करा। I hope ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए थोड़ी यूजफुल होगी। तो thank, uh, so thank you so much for listening it so patiently and I will see you the next time.